Hello friends, welcome to my YouTube channel, I am Arbaj. Please मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि यहाँ पे जो रोज़ वीडियो अपलोड हो रहा है वो आप तक तुरंत पहुँच सके। तो आज हम लोग एक्सरसाइज 2.1 का क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व करेंगे। इस एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आप प्लीज़ 2.1 के इंट्रोडक्शन वीडियोस देख लीजिए, ताकि आपको इस एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चन आसान तरीके से समझ में आए। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करने से पहले हम लोग इस क्वेश्चन को समझेंगे कि ये कह क्या रहा है। सो तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन कह रहा है which of the following expressions are polynomial in one variable. Question कह रहा है यहाँ पे जो एक्सप्रेशन दिए हुए हैं तो कौन कौन से एक्सप्रेशन ऐसे हैं जो वन वेरिएबल के Polynomials हैं, ये आपको चेक करना है। एंड which are not, और कौन कौन से ऐसे एक्सप्रेशन हैं जो वन वेरिएबल के पॉलिनॉमियल नहीं हैं। State reasons for your answer, और जो आपको आंसर देना है वो रीजंस के साथ देना है। क्वेश्चन को फिर से समझिएगा। Which of the following expressions are polynomial in one variable and which are not. यहां पे कौन कौन से एक्सप्रेशंस वन वेरिएबल के पॉलिनॉमियल हैं, दूसरा पूछा है और कौन कौन से एक्सप्रेशन वन वेरिएबल के पॉलिनॉमियल नहीं है, और आपको आंसर जो देना है रीजंस के साथ देना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे जो टर्म लिखा हुआ है एक्सप्रेशन, पॉलिनॉमियल और वेरिएबल, ये तीन टर्म को पॉलिनॉमियल, एक्सप्रेशन और वेरिएबल, ये तीन टर्म आपको पता होगा तो ही ना इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो ये टर्म मैंने इंट्रोडक्शन वीडियो 2.1 में बता रखा है, पर यहाँ पे मैं बता रहा हूँ ताकि आप, अगर आप भूल चुके होंगे तो आप यहाँ से पहले समझ लोगे, उसके बाद इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा तो ये क्वेश्चन बहुत आसान तरीका से समझ में आएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ये तीनों टर्म को सीखते हैं। चलिए सबसे पहले हम लोग एक्सप्रेशन को समझते हैं। एक्सप्रेशन को समझने के लिए मैं एक एग्जांपल लिया हूँ, three x square plus two x minus five. एक और एग्जाम्पल यहाँ पे लेता हूँ, three x square plus two x minus three. अब यहाँ पे क्या करता हूँ, इस में इक्वल टू का साइन देता हूँ। जैसे ही मैंने इस इक्वल टू का साइन दिया तो ये यहाँ पे ये लेफ्ट हैंड साइड और ये यहाँ पे राइट हैंड साइड में डिवाइड हो गया। इक्वल टू का साइन देने के बाद ये लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में डिवाइड हो गया, जिसमें एल एच एस और आर एच एस होता है वो आपका यहाँ पे इक्वेशन कहलाता है। तो ये आपका इक्वेशन बन गया, जिसमें L H S R H S हो वो आपका इक्वेशन। पर ऊपर वाले एग्जाम्पल में देखिए three x square plus two x minus five, यहाँ पर इक्वल टू का साइन है नहीं है। जब इक्वल टू का साइन नहीं है तो यहाँ पे एल एच एस और आर एच एस है नहीं है। जिसमें एल एच एस और आर एच एस ना हो, जिसमें L H S R H S ना हो वो आपका एक्सप्रेशन कहलाता है। तो ये आपका एक्सप्रेशन है और ये आपका इक्वेशन है। चलिए अब हम लोग वेरिएबल को समझते हैं।
देखिए वेरिएबल क्या होता है, जितने भी आपको यहाँ पे इस एक्सप्रेशन में अल्फाबेट दिखाई देंगे ना, means A B C up to X Y Z, इसके बीच में जो भी अल्फाबेट दिखाई दे वो आपका वेरिएबल होगा। और ऐसे वेरिएबल किसे कहते हैं, जिसका वैल्यू चेंज करते रहता है, कभी एक्स का वैल्यू कुछ आता है, कभी वाई का वैल्यू कुछ आता है ना, तो आपका वेरिएबल होता है। तो यहाँ पे एक्स, ये एक्स आपका क्या है, वेरिएबल। और कांस्टेंट क्या होता है, जो आपका न्यूमेरिक मीन्स नंबर के फॉर्म में दिखाई दे ना, वन टू माइनस थ्री, ये नंबर के फॉर्म में दिखाई दे वो आपका कांस्टेंट होगा। और कांस्टेंट कहा जाता है जिसका वैल्यू फिक्स्ड होता है, है ना, वो आपका कांस्टेंट कहलाता है। तो यहाँ पे थ्री आपका क्या है, कांस्टेंट है, टू आपका क्या है, कांस्टेंट है, माइनस फाइव आपका क्या है, कांस्टेंट है। अब चलिए हम लोग Polynomials क्या होता है इसको समझते हैं। पॉलिनॉमियल क्या होता है, पॉलिनॉमियल होने का कंडीशन होता है कि कांस्टेंट इनटू वेरिएबल के पावर में क्या होना चाहिए, होल नंबर। और होल नंबर क्या होता है, वैसे नंबर जो जीरो से स्टार्ट होता है one two three up to infinite तक जाता हो, वो आपका क्या होता है, होल नंबर। तो जीरो से स्टार्ट होने वाले और इनफाइनाइट तक जो जाते हैं वो आपको कहलाते हैं होल नंबर। पर यहाँ पे पॉलिनॉमियल समझना, पॉलिनॉमियल होने का कंडीशन होता है कांस्टेंट टू वेरिएबल के पावर क्या होना चाहिए, होल नंबर होने चाहिए, तभी पॉलिनॉमियल हो पाएगा। जैसे कि मैं एक एक्सप्रेशन लेता हूँ थ्री एक्स स्क्वायर, इसको चेक करते हैं क्या ये पॉलिनॉमियल है। तो देखिए यहाँ पे थ्री आपका constant, constant into variable x आपका वेरिएबल है कि power whole number, whole number two, two आपका होल नंबर है ना, तो ये आपका पॉलिनॉमियल है। उसी प्रकार मैं लेता हूँ थ्री एक्स के पावर माइनस टू, तो देखिए थ्री यहाँ पे एक कांस्टेंट है, कांस्टेंट इनटू वेरिएबल के पावर होल नंबर, ये सेटिस्फाई होना चाहिए, इनटू वेरिएबल एक्स है, इसके पावर होल नंबर है, माइनस टू आपका होल नंबर नहीं होता है क्योंकि होल नंबर आपका नेगेटिव में तो नहीं होता है, तो ये आपका पॉलिनॉमियल नहीं है क्योंकि यहाँ पे माइनस टू नेगेटिव में है। तो ये टर्म पॉलिनॉमियल, कांस्टेंट और वेरिएबल और एक्सप्रेशन, ये टर्म आपको समझ में आ चुका होगा। तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है four x square minus three x plus seven. यहाँ पे क्वेश्चन में क्या करना है, आपको वन वेरिएबल का पॉलिनॉमियल चेक करना है। सबसे पहले इस एक्सप्रेशन को हम लोग पॉलिनॉमियल चेक करते हैं कि ये एक्सप्रेशन आपका पॉलिनॉमियल है कि नहीं है। जब पॉलिनॉमियल होगा तो ही ना वन वेरिएबल का पॉलिनॉमियल होगा। तो पॉलिनॉमियल चेक करने का कंडीशन होता है कांस्टेंट इनटू वेरिएबल के पावर में होल नंबर। तो देखिए यहाँ पे ये आपका कांस्टेंट है, ये वेरिएबल है के पावर में होल नंबर, ठीक है। ये टर्म, ये टर्म इसको करते हैं टर्म, ये टर्म आपका पॉलिनॉमियल है। फिर इसको चेक करते हैं, कांस्टेंट इनटू वेरिएबल के पावर कुछ नहीं तो यहाँ पे वन हो सकता है ना, कांस्टेंट इनटू वेरिएबल के पावर होल नंबर, देखिए वन तो आपका होल नंबर है, तो ये आपका पॉलिनॉमियल है। प्लस कांस्टेंट, कांस्टेंट टर्म में दिख रहा है, इनटू वेरिएबल नहीं दिख रहा है, तो वेरिएबल एक्स के पावर जीरो लिख सकते हैं। और आपको पता है किसी भी नंबर का पावर अगर जीरो हो तो उसका वैल्यू क्या होता है, वन होता है, है ना। जैसे सेवन के पावर जीरो तो इज इक्वल टू वन होगा, तो यहाँ पे एक्स का पावर जीरो तो वन, तो कोई इफेक्ट तो पड़ा नहीं।
तो देखिए यहाँ पे कांस्टेंट इंटू वेरिएबल के पावर होल नंबर, जीरो आपका होल नंबर होता है, तो ये आपका जो एक्सप्रेशन है ये पॉलिनॉमियल है। अब आपको बतलाना ये पॉलिनॉमियल है तो वन वेरिएबल का पॉलिनॉमियल है कि नहीं है। तो देखिए यहाँ पे सिंगल, सिंगल वेरिएबल यूज हुआ है, x x x single variable use हुआ है, इसलिए सिंगल वेरिएबल यूज हुआ है एक्स, इसलिए ये वन वेरिएबल का Polynomials है। तो इसको मैं राइट करता हूं इस प्रकार। तो उसी चीज को मैंने लिखा है since the above expression are polynomial, ऊपर का जो एक्सप्रेशन है ये आपका पॉलिनॉमियल तो है, चेक किया मैंने कैसे है so, and there is only one variable x, और यहाँ पे सिर्फ सिंगल वेरिएबल वन ही वेरिएबल एक्स यूज हुआ है, so it is one variable, इसलिए वन वेरिएबल वाला एक्सप्रेशन है। इस प्रकार देयरफॉर ये देयरफॉर हमको यहाँ पे जो आंसर बतलाना था ये येस या नो में बतलाना था, तो yes this expression is polynomial in one variable, तो एक ये एक्सप्रेशन आपका वन वेरिएबल का पॉलिनॉमियल है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है y square plus root two. चलिए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले इसे पॉलिनॉमियल चेक करते हैं कि है या नहीं, उसके बाद हम लोग वन वेरिएबल का पॉलिनॉमियल चेक करेंगे। तो देखिए पॉलिनॉमियल चेक करने का कंडीशन होता है कांस्टेंट इंटू वेरिएबल के पावर होल नंबर। तो देखिए यहाँ पे कांस्टेंट टर्म कुछ नहीं, तो यहाँ पे वन तो होता है ना छिपा हुआ, तो वन इंटू देखिए कांस्टेंट इंटू ये वाई आपका वेरिएबल है, वेरिएबल के power whole number, whole number two तो होता है आपका। अब देखिए ये तो आपका पॉलिनॉमियल हो चुका, अब इसको चेक करते हैं। तो कांस्टेंट रूट टू तो आपका कांस्टेंट है, इंटू वेरिएबल आपका कुछ नहीं है, तो यहाँ पे y के पावर जीरो लिख सकते हैं ना। देखिए कांस्टेंट इंटू वेरिएबल के पावर होल नंबर, ये भी आपका पॉलिनॉमियल है, मतलब ये एक्सप्रेशन आपका पॉलिनॉमियल है। अब ये आपका पॉलिनॉमियल तो हो चुका, तो ये वन वेरिएबल का पॉलिनॉमियल है कि नहीं है ये बतलाना है। तो हाँ ये वन वेरिएबल का पॉलिनॉमियल है, क्योंकि देखिए यहाँ पे y और y सिंगल वेरिएबल है, तो सिंगल वेरिएबल होगा तो ये वन वेरिएबल वाला पॉलिनॉमियल होगा, है ना। तो चलिए इसी प्रकार जैसे मैंने ऊपर लिखा है सेम टू सेम इसको भी लिखता हूँ उसी प्रकार। तो उसी चीज को मैंने राइट किया है since the above expression are polynomial, ऊपर का जो एक्सप्रेशन है ये आपका पॉलिनॉमियल है, and there is only one variable y, और यहाँ पे सिर्फ सिंगल वेरिएबल y ही यूज हुआ है, सो इट इज वन वेरिएबल, इसलिए वन वेरिएबल वाला एक्सप्रेशन है। जब ये वन वेरिएबल वाला एक्सप्रेशन हो गया है ना, तो इस प्रकार से कह सकते हैं therefore yes this expression is polynomial in one variable. अब चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है root under t plus t into root under two.
तो इस क्वेश्चन को सबसे पहले हम लोग पॉलिनॉमियल चेक करेंगे, उसके बाद वन वेरिएबल वाला बतलाएंगे। तो देखिए यहाँ पे इसको चेक करते हैं, पॉलिनॉमियल होने का कंडीशन है कांस्टेंट इंटू वेरिएबल के पावर होल नंबर। तो देखिए यहाँ पे कांस्टेंट कुछ नहीं तो वन है, है ना, इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ वन इंटू, ये आपका कांस्टेंट है, वेरिएबल यहाँ पे देखिए रूट अंडर टी है, टी है यहाँ पे आपका वेरिएबल, और यहाँ पे इस रूट का मतलब क्या होता है वन अपॉन टू, है ना, तो ये वन अपॉन टू हो गया। तो यहाँ पे देखिए कांस्टेंट इंटू वेरिएबल के पावर होल नंबर, ये पॉलिनॉमियल कंडीशन होना चाहिए। तो कांस्टेंट इंटू वेरिएबल ये तो है टी, इसके पावर में होल नंबर वन अपॉन टू आपका होल नंबर है नहीं, वन अपॉन टू तो आपका होल नंबर में तो नहीं आता है, वन अपॉन टू आपका तो रैशनल नंबर है। तो जब ये रैशनल नंबर हो चुका, होल नंबर तो नहीं है, मीन्स पॉलिनॉमियल का कंडीशन को तो फॉलो नहीं किया, तो ये टर्म आपका पॉलिनॉमियल नहीं है। तो जब ये टर्म ही पॉलिनॉमियल नहीं हुआ तो अगला को चेक ही नहीं करेंगे, क्योंकि एक पॉलिनॉमियल हो दूसरा पॉलिनॉमियल नहीं हो तो ये तो रॉन्ग होगा। पॉलिनॉमियल होने के लिए दोनों को पॉलिनॉमियल होना पड़ेगा, कोई एक अगर पॉलिनॉमियल है दूसरा नहीं है तो पूरा ही नहीं होगा। चलिए इसको भी चेक करते हैं। जैसे देखिए कांस्टेंट अगर यहाँ पे है इनटू वेरिएबल, कांस्टेंट यहाँ पे है इनटू वेरिएबल यहाँ पे टी है, इसके पावर में कुछ है तो वन, तो कांस्टेंट इनटू वेरिएबल के पावर में होल नंबर इस कंडीशन को फॉलो कर रहा है, है ना। कांस्टेंट इनटू वेरिएबल के पावर में होल नंबर ये आपका पॉलिनॉमियल है, ये तो पॉलिनॉमियल है पर ये पॉलिनॉमियल आपका नहीं है, ये पॉलिनॉमियल, ये टर्म आपका पॉलिनॉमियल नहीं है, ये टर्म है। तो जब एक है और दूसरा नहीं है तो पूरा ही नहीं होगा, पॉलिनॉमियल होने के लिए दोनों को होना चाहिए। जब ये पॉलिनॉमियल होगा ही नहीं तो क्या ये वन वेरिएबल वाला होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आगे हम लोग चेक ही नहीं कर पाएंगे ना, क्योंकि पॉलिनॉमियल है या नहीं है ये बता ही नहीं पा रहे, तो हम लोग क्या बताएंगे कि वन वेरिएबल का है कि नहीं, आगे हम लोग चेक ही नहीं करेंगे। तो चलिए हम लोग इसको राइट करते हैं। तो यहाँ मैंने राइट करा है since one upon two is not a whole number, one upon two आपका होल नंबर नहीं, रैशनल नंबर है, जिसके कारण ये आपका पॉलिनॉमियल नहीं है। This expression is not a polynomial, तो ये एक्सप्रेशन आपका पॉलिनॉमियल नहीं है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है y plus two upon y। फिर से इसको हम लोग पॉलिनॉमियल चेक करेंगे कि पॉलिनॉमियल है कि नहीं, उसके बाद हम लोग वन वेरिएबल वाला बतलाएंगे। तो देखिए यहाँ पे y, यहाँ पे कांस्टेंट कुछ नहीं तो वन है ना, तो कांस्टेंट इंटू वेरिएबल के पावर कुछ नहीं तो वन, तो ये तो पॉलिनॉमियल है क्योंकि इस कंडीशन को फॉलो कर रहा है पॉलिनॉमियल होने के लिए कांस्टेंट इंटू वेरिएबल के पावर होल नंबर, तो ये टर्म आपको पॉलिनॉमियल है। प्लस टू, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे y के पावर में कुछ नहीं तो वन तो होता है ना, और ये वन आपका पॉजिटिव में है, जब ये डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में जाएगा तो पॉजिटिव से नेगेटिव हो जाएगा पावर, ठीक है, और यही पावर अगर नेगेटिव में रहता तो ऊपर जाता तो पॉजिटिव हो जाता, पर यहाँ पॉजिटिव है तो ऊपर जाएगा तो नेगेटिव हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख सकते हैं इसको इस प्रकार हम लोग टू वाई के पावर माइनस वन है ना।
अब देखिए यहाँ पे कांस्टेंट इनटू वेरिएबल के पावर में ये होल नंबर नहीं है, नेगेटिव नंबर, माइनस वन है, नेगेटिव नंबर है, तो ये तो पॉलिनॉमियल नहीं है, ये आपका पॉलिनॉमियल है। इट मीन्स ये आपका एक्सप्रेशन ही आपका पॉलिनॉमियल नहीं है, तो वन वेरिएबल का तो बता ही नहीं पाएंगे क्योंकि पॉलिनॉमियल ही नहीं है। तो इसको भी इसी प्रकार हम लोग राइट करेंगे। तो यहाँ मैंने राइट करा है since minus one is not a whole number, minus one आपका होल नंबर नहीं है, जिसके कारण ये आपका पॉलिनॉमियल नहीं है, this expression is not a polynomial. चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव हम लोग सीखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है x raise to the power ten plus y raise to the power three plus t raise to the power fifty. तो इस क्वेश्चन को भी सबसे पहले हम लोग पॉलिनॉमियल चेक करेंगे। तो पॉलिनॉमियल होने का कंडीशन होता है कांस्टेंट इंटू वेरिएबल के पावर होल नंबर। तो चलिए एक एक करके चेक करते हैं। यहाँ जैसे यहाँ पे ये कांस्टेंट यहाँ कुछ नहीं तो वन है, इंटू वेरिएबल यहाँ पे एक्स है, raise to the power ten, constant into variable के पावर होल नंबर, ये आपका पॉलिनॉमियल ये टर्म है, प्लस कांस्टेंट वन है छिपा हुआ, वेरिएबल वाई है के पावर होल नंबर थ्री है, ये भी आपका पॉलिनॉमियल है, प्लस कांस्टेंट कुछ नहीं तो वन है इंटू वेरिएबल टी है के पावर फिफ्टी, ये भी आपका फिफ्टी आपका होल नंबर है। तो ये तीनों टर्म आपका पॉलिनॉमियल है। अब जब पॉलिनॉमियल चेक हो चुका, ये पॉलिनॉमियल है, ठीक है, जब पॉलिनॉमियल हो चुका तो अब हम लोग चेक करेंगे कि वन वेरिएबल वाला है कि नहीं है। तो देखिए यहाँ पे एक एक्स वेरिएबल आया है, एक यहाँ पे वाई वेरिएबल आया है, एक यहाँ पे टी वेरिएबल आया है, मीन्स तीन वेरिएबल यूज हुए हैं। इट मीन्स यहाँ वन वेरिएबल वाले नहीं है, सिंगल वेरिएबल नहीं है, अलग अलग वेरिएबल है एक्स वाई टी। तो ये थ्री वेरिएबल वाले हैं, तो ये वन वेरिएबल वाले पॉलिनॉमियल नहीं है, है ना। तो इसको राइट करते हैं हम लोग। तो हमने यहाँ राइट करा है तब अब अब एक्सप्रेशन आर पॉलिनॉमियल, ऊपर का एक्सप्रेशन आपका पॉलिनॉमियल है, बट लेकिन देयर आर थ्री वेरिएबल, लेकिन यहाँ पे three variable x y t, therefore this expression is not a polynomial in one variable. इस प्रकार ये पॉलिनॉमियल आपका वन वेरिएबल वाला पॉलिनॉमियल नहीं है। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पूरा अच्छे से समझ में आ चुका होगा। अगर कहीं डाउट होगा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें। और हाँ, आपको अगर रिजल्ट अच्छे से चाहिए ना, अच्छा रिजल्ट, तो उसके लिए समय भी अच्छा देना पड़ेगा। मैं यहाँ पे आपको पूरा एक्सप्लेनेशन, फुल एक्सप्लेनेशन किया हूँ, क्योंकि अगर आपके पास अगर रीजनिंग किसी भी क्वेश्चन का रीज़न क्लियर हो तो आप एक अच्छे स्टूडेंट हैं। तो आशा करता हूँ ये सारे चीज़ आपको अच्छे समझ में आ चुका होगा। Thank you.